नमशार दोस्वों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों घर बार छोड़ना पड़ेगा दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि अब आपको अपने जुनकाल में शमलने का वक्त आ गया है अब आपको कुछ बातों को लेकर शत्रक होने का वक्त आ गया है क्योंको दोस्तों हम आप शिवी को बता दी कि आने वाली दो दुनों के अंदर जो गरहों के स्थिति बनने वाली है जो गरहों में उलट फिर होने वाले है इनमें याद दर्शाय जा रहा है कि यश्मे आपके शत्रू वर्ग आपके खिलाब बड़ा ही शडिंतर रचने वाले हैं और यश्मे अगर आप शमल कर नहीं रहेंगे यश्मे अगर आप हमारी कही की बातों पर नहीं चलेंगे तो दोस्तों आप शिबी को बता दें कि यश्मे आपको शंकटों का शामला करना परशकता है और इन शिया आप बाहर बिल्कुल भी नहीं निकल पाएंगे कि दोस्वों हम आप शिवी को बता दे कि या शत्रू आप शिवी के पीछे पिछले कई शमय से लगा हुआ है और दोस्वों अगले 48 घंटों का शमय जो गरों की स्थिती है बहुती परवल है और शत्रू भी आपके उपर बहुती पूरी तरेकेशी हावी होने वाले हैं तो दोस्वों हमारा बश्या आप शिवी के यहिने वेदर रहेगा कि अगर आप कोई वीडियो देखे हो या फिर नहीं देखे हो शिवी मतलब नहीं है लेकिन दोस्वों आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजिएगा जियां दोस्वों हम आप शिवी को विदा दे कि आज का यह वीडियो आप शिवी के जीवन काल के लिए आपके घर परिवार के लिए बहुत यावश्यक है जियां दोस्वों क्यों दोस्वों आपके उपर आपके परिवार के कई शदस्य हैं जो कि आपके ऊपर निर्भर करते हैं इसलिए दोस्तों आप अपने भलाई और अपने परिवार की रक्षा के दिए इस वीडियो को अंत तक जरू देखिएगा दोस्तों हमें कहते वे यह बात बहुत ही बुरा लग रहा है परन्तों यह बातों को आपके शान साम हैं उतना ही जरूरी है जितना की जरूरी आपको इस वीडियो को देखना जिया दोस्तों हम आप शिपको ब्ता दे कि पिछले कई शमेशी आपके पीछे बहुत उन्हारे शत्रू लगे हैं जिय दोस्तों जो आपको जान शे मार देना चाहता है दोस्तों एक दो शत्रू नहीं है बलकि 405 शत्रू है जो कि दोस्तों आपको बरबाद करना चाहता है लेकिन दोस्तों उनमें शे 3 एशे शत्रू है दोसे 3 एशे शत्रू है जो कि आपको जान शे ही मारना चाहता है और दोसों आप शिवी को बिताएते कि यश में यश शत्रू ताकतवर बन चुका है जिया दोसों और धेरी धेरी ये ताकतवर ही बनते जा रहा है आप शिवी को बिताएते कि ये जो शत्रू है ये तीन शत्रू काफी शक्ति शाली है जो कि आपको जांशेब मारना चाहता है जी दोस्म ये चाहता है कि आप कब इनके जुनकाल से हट जाए और ये पूरी दरश है आपके जुनकाल में राजकर्षर के आपके बताई हुए बातों पर आपकी जो भी बात आपने किष्ई को बताई है जो भी आपने लाब के मौके बताएं को भी एशे गुप्त राज किशे को बताएं उन्हें जानकर ये आपके शारे लाब को लेना चाहते हैं ये परकार्श कहें तो दोस्वों ये आपके जोनकाल में आपके जगहों पर ये राज करना चाहता है जिया दोसों हम आप शुपी को बता दें कि दोसों यश में ये जो शत्रू है काफी ताकतवर बनते जा रहा है और काफी ताकतवर ये है लेकिन दोसों हम आप शुपी को बता दें कि ये आपके पीछे कई शालों से पड़ा है जिया दोसों और अब ये बहुत ज़्यादा प खुश नजर आ रहे हैं आप शबलताओं को प्राप्त कर रहे हैं जिया दोसों आप सभी को बता दे कि आपने मेहना से जितना ही धन को गठा किया है आप मेहना से परिश्रम करके जो भी खुशियां पाते हैं दोसों ये खुशियां भी इन्हें देखी नहीं जाती जिया दोस और दोस्तों यश में आपको उन्षे शावदान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है जिया दोस्तों इसलिए आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजिएगा जिया दोस्तों इन्हें अंत तक ध्यांस देखिएगा इस वीडियो में हम आपको हरी कोह बात बताएं जिन से आप इन्हें अच्छी तरह के से पहचान भी पाएंगी तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा विश्यश है अगर आप इन्हें अंदर तक ध्यान से देख लेंगे तो दोस्तों आप शिभी का कोई इंशान बाल भी माका नहीं कर पाएगा कोई भी शत्रू आप जोर लगा ले जिन दोस्तों तो आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है कौन से उपाएं को करना है और कौन से कार अब आपको नहीं करने हैं शारे विश्यश बात हैं वीडियो को ध्यान से दिखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं शर्पर्थम जोभी भगवान शन कर दें और शादित साथ दोस्तों कमेंड बॉक्ष में शच्चे मंज्चे शच्चे हिर्देवावशी जय भुलिनात जय शनीदेव जरूर लिखेगा दोस्तों भगवान भुलिनात और शनीदेव की अशिम किर परदिश्टी आप शबी को ब्राप्त होगे जिए उनकाल में आपके शंकर इन शत्रूं से रख्चा आपको करेंगे जी हां दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों शब से पहले आप शिवी को बता दें आप इस बात कर ध्यान रखें कि दोस्तों यह जो शत्रू है यह आपके गुपतर शत्रू है यह आपके अपने में ही रहते हैं आपके शारे राज को ये पता करने के कोशिश करते हैं और बहुत शारे बाते आप इनको बताते भी हैं और ये नहीं बातों को जान कर ये आपको बहुत बात नुक्षान करने की भी कोशिश करते हैं जेहां दोस्तों इस बात का आपको ध्यान रखना है जेहां दोस जी हाँ दोसों कई वार इन्हों ने आपके उपर एशाख शड़न्त रचा है जिसे आप शमाज में आपका इज़त खराब हो जाए आप जील से लिजाई बहुत बार आपको उपर एशी परियास इन्होंने किया है जें दोस्तों बहुत शारे जातक तो जेल भी जाज सुके हैं इनकी वज़ेशी लेकिन दोस्तों बहुत शारे ऐसे जातक हैं जो नहीं गए हैं लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये जो शत्रू है बहुत ही शक्ति शाली भन रहा है कि ये आपके ही शात रहता है इसलिए आपके राज को जान कर काफी सकती साली होते जा रहा है तो दोस्वों आपको इस बात काव शक्त ध्यान रखना होगा और दोस्वों आम आप शुभी को बताया दें कि ये शत्रू एक नहीं है दोस्वों चार-पांच शत्रू है जिन में से तीन शत्रू आपके जुनकाल के लिए बहुत ज़्यादा नुक्षान दायग बन रहा है एक परकार्श के कहें श्रब से ज़्यादा हानी आपको इसी ने पहुंचाया है जिया दोस्वों दोस्वों आपको बताया दें कि ये शत्रू आपके ही शात रहते ही और दोस्वों आपके ही शात रहकर आपके शारे राज को जानते हैं इसलिए दोस्तों आपको बिलकुल ही बरवात कर देना चाहता है और कई बार ये आपको बरवात भी किये हैं करिशारी कारियों में आपको नुक्षान भी कराए हैं और बाद में आपको दिलाशा भी दिया है कि ये तो आपको किश्मत में नहीं था ये होनी था जो हो गया ले दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें अगर आप कुछ गलत नहीं करेंगे तो आपका ये बाल भी बांका नहीं कर पाएगा आप इस बात से निश्चित रहें कि कोई भारी दुश्मन होता तो आप लड़ लेते लेकिन दोस्तों जब आपके अपने ही घर के लोग आपको प पर हच देगा कि ये तो आपके अपने ही है आप इनकर आप इन पर बहुत ज़्यादा भरुशा करते थे और यहीं कि इसलिए दोस्तों आप किशी और को भी ये बाते नहीं बताएंगे हलांकि दोस्तों आप इस बात का बहुत ही खास द्यार लखें कि ये शत्रू आपके शाद घुमते हैं और ये आपके अपने खास आदमी हैं ये आपको आगे बहुत ही मिठा बोली बोलते ही और फीट पीछे ये आपके छुरा भुखने का कारे करते ही और शामने जब भी जा जाए तो दोस्तों ये अच्छी बनने का दिखावा बहुत याच्ची तिरकेश्ट कर लेते हैं और आप इन पर बहुत ज्यादा यकीन भी कर लेते ही ज्ये दोस्तों आप बहुती शरल्शभाव की इन्जान होते ही आपके अंदर छल नहीं होता है इसलिए आप भी और शंकट की शमिंच्या कभी भी नहीं आते दोस्तों, आप शेय को बतादें कि, यह इन्सान आपके पीट पीछे हमेशा खंजर भुकने का कार्य करते रहते है तो दोस्तों आपको अब क्या करना है, दोस्तों आप को बताही कि, अब आपको एसे लोगों के शाथ अपने जुनकाल की गुपत बातों को बिल्कुल बेश्वाजा नहीं करना है जे दोस्तों आपके शत्रू आपके इनी शुबातों को जान कर आपको सती भोजाने का कार करते हैं जिया दोस्तों तो आई दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि शत्रु शे बचने के लिए आपको कौनशे महा उपाय को करना चाहिए फिर दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आखिर आप अब आपको कौनशे शावधानियों को रखनी है जिने सत्रू आपको परिशान ना करे और आपके जुनकाल में जोवी गरों के सिती है वे आपके शाथ दे और आप तरक्य के शियुने पर चुड़े जिया दोस्तों तो ऐगर आप शत्रू का नाम जानते हैं उनके लिए अलग उपाय बताएंगे और शत्रू का नाम नहीं जानते हैं उनके लिए अलग उपाय बताएंगे जिया दोस्तों शबसे पहले अगर आप शत्रू का नाम नहीं जानते हैं तो दोस्तों एशे में आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि अगर आप शत्रु का नाम नहीं जानते हैं तो दोस्तों आपको अपने घर में पूजा पाठ करना है जी दोस्तों परतेक शनिवार और मंगलवार को आपको हनमान चल इश्या का पाठ करना है शाद श्या दोस्तों हम आप श्यूभी को पता दें कि कभी कभी आपको इनमेशे शुंदर कान का भी पाठ करना चाहिए दोस्तों इश्या करनेशे शत्रु की जो बधाई होती है शत्रु के जो विनाश कारी शर्णिंतर होते हैं दोस्तों वो शमाप्त होते हैं शत्रू अपने ही जुनकाल में श्वेह के ही कारियों में उलती जाते हैं, जिन के कारण वह किशी अन्य के कारिय में अड़्चने डालने के लिए शमेही नहीं निकाल पाती, एक परकारशु के हैं, तो दोस्वों इनमें इतनी शक्ति शाली है कि शत्रू खुद के ही शिडें आपको शमिश्मे पर दुर्गा चाली शाखा भी पाट करना चाहिए इश्य भी काफी हद तक लाग होता है शत्रु का नाश होता है जिया दोस्तों शाद्रशा दोसों एक कारगर और एक अच्चुक महाँ उपाय बताने जा रहे हैं जिनसे आप शत्रु का नाम जानते हैं त अब इनका उपाय कीजेगा परना दोसों इनका उपाय मत खीजेगा दोस्तों आपको क्या करना है कि शत्रु का अगर नाम झांते हैं तो आपको 38 दाने उड़त के दाल लेने हैं शादि-स शाहर सालिश ए- potencial लियाश दाने आपको चावल के दाने लेने पर जहान पर जहां पर कोई उष्ट में ना आए दोस्तों इस बात के ध्याद रखें शाथी साथ दोस्तों आप शुपी को बता दें कि जहाएं उस जगत चार रास्ता होना पर कीज़त होरे हैं पेदल चलने के भी रास्ते होने चाहिए उनसे कोई दिकत नहीं है लेकिन चारों तरफ शे आने जाने के रास्ति होना चाहिए जी दोस्तों इस बात के दन रखें और आपको क्या करना है वहां पर आपको निम्बू को चार भाग में कारतना है और छे इंच या फिर आठ आपि इंची का अब गड़े खोद कर उस गड़े में अपने शत्रू का नाम लेना है जितने हैं और डुश मन का शत्रूु का भी आपको नाम लेते लेना है जब स्ँआ्या निम्बू के रष गिर जाए दोस्तों चारों निंबू को चारों दिशाओं में भा tweek दना है एक दोसों उन पर मिट्टी ढग देना है और आपको पीछे मुड़कर यानि कि दोसों पीछे मुड़ते हुए आपको वापस घर की और आ जाना है दोसों दोबारा उधर देखना भी नहीं है जे दोसों और जब आप एक किरिया करें कोई आपको रोके टोके ना इस बात का ध्या है दोसों वह धीरे धीरे विनाश होने लगेंगे उनका बरवादी शुरू हो जाएगा जिया दोसों और वह अगर आपके अपने हैं शगेश मंदी है तो दोसों ध्यान रुखेगा वह आप शिमाफिव में मांगेंगे जिया दोसों लेकिन आपको करना क्या है कि आपको कुछ ने किये हैं वरना दोसों आपकी जुनकाल में भी बहुत बड़ा शडियंतर हो शकता है आपके लिए विकट परिस्तिती बन शकती है तो इस बात का आप ध्यान रखेगा शादिशा दोसों आगे आपको क्या करना है दोसों एक और बात घर्शी कभी भी किशी कार के यह जाएं तो किशी भी इंसान को बताएं नहीं कि हम इस जगह पर जा रहे हैं इस कारी के लिए जा रहे हैं जे दोसों इस बात का आप ध्यान रखें अपने बात को अपने राज को हमेशा गुपत रखें यह आपके लिए बहतर होगा आपको अपने आप में ही हर बातों क शत्रू बनते जा रहे हैं जे दोसों आपकी तरकी को कोई भी इंसान देख नहीं पा रहा है जे दोसों आप शुभी को बता दें कि यश में आपको बहुत इप महत्मुन बातों का ध्यान रखना होगा जे दोसों अगर आप बाहर निकलते हैं वहां चलाते हैं थोड़ी चीशे आपको लड़ाई जगरा बिल्कुल भी नहीं करना है एशब कारियों में बिल्कुल भी आपको नहीं पड़ना है अगर कोई आपका मित्र किया कावं में लड़ाई जगरा हो रहा हो तो दोसों वहां से आपको हटकर घर की और आ जाना है जे दोसों उसके लड़ाई के शमय आप अपने आपको ध्यान रखें और आपको अपने घर आ जाना हैं यह दोसों यह जो शमय है आपको अपने घर का गुप्त युजण आ यह वंग नई कारवार की शुरुवात करना चाह रहे हैं दोसों यह दोसों यह उख 있습니다 को कोई भी खबर किशी भी किशी इंसान को ना दे चाहे आपके कितना भी सत्राइब हो इन We Tomb भी आपको भी संग शमंदि हो की शाधी के भर में किशी की का रिष्टा टूटा हुआ है साधी की बारे में कीशी का बात करना चाहे हैं तो दोस् муз有 बारे में आपको किशी को नहीं बताना है उसे भी नुक्षान होगा कारियों में आपको अश्पलता प्राप हो जाएंगी तो दोस्तों इस बात कर ध्यान लगें शाथ शाथ दोस्तों जो शत्रू है वह कौन है उसको पहचानने के लिए आपको किन बातों का ध्यान लगना है आपको शमज अगरा ज चाहा है जेल के चकर में भी वह पड़वने चाहा चुगा है जिए दोस्तों कई बार उनकी कोशिश शफल भी हुए है लेकिन भगवान भोलेनात की किरपा आपके शाथ होने के कारण दोस्तों कई बार आप छुट भी गए हैं उस शमश्याएं आपके शाथ से हट भी गया है जी है दोस्तों शाथ शाथ आपको बता दे कि अगर गाउं शमाज में रिस्ता मानते हैं तो दोस्तों वह आपको लक्ष रखता है थोड़ा ध्यान से शमझना है कि दोस्तों इस बात को आपको लंबे शमश में से कई बार प्रयाश करने का प्रयाश कर चुका है जेल भी शत्रक रहना होगा और कभी भी उनके कुछ बातों में आपको कुछ भेजना नहीं है कोई बात कहेगा कुछ भी बातों में आपको कुछ भी चाहे लालस देगा दोसों उनके बातों में आपको आकर कोई भी कार नहीं करनी है इस बात के बशाब ध्यालकें नहीं तो दोसों दोसों इसके बाद दोस्तों एक शब्दों में कहें तो इसकता है कि केशिए अप लड़कर अपनों में ही कटकर डोस्तों अपनानुक्षान कर बेठें और यह दोस्तों in T Idag मर जाए और लाठी भी न तूटे दोस्तों इशा शडइन्त यह आपके खिलाफ रजते हैं तो दोस्तों इन शबी बातों को लेकर शावदान है रहना है अर शत्रू के लिए आपको उपाई करना है और दोस्तों उनके लिए आपको निश्चिंत रहें जिनको पेशा देना बहुत वह शक है जो अशी पेशा मांग रहा है दोस्थों इस बात कि ध्यान रखेगा कि पेशा मांगते हैं आप उन्हें देदेड़ेगा लेकिन उधार कहने की बात उन्हें मत बोलिएगा दोस्तों अगर वो कहें कि हम उधार मांग रहे हैं तो दोस्तों पेशा बिल्कुल भी मत दिजेगा दोस्तों अगर वो कह रहे हैं कि दोस्तों ये पेशा हम इस काम में लगाएंगे तो दोस्तों आप उन्हें पेशा दे सकते हैं इस बात को भी आप द्यान में रखेगा इन शे परिशानी आपकी घराश रखती है तो दोस्टों धन की दिक्कत इन ही करनेशे होती है अगर आप इस बात को शमच गये हैं तो दोस्टों आपके जुनकाल में मारता लक्षमी हमेशा प्रिशन रहेंगी जी है दोसों, शादेशाद दोसों हम आप शिवी को बता दें कि कोई भी आपके रुजगार में शत्रू बन रहा है, तो दोसों उसके लिए आपको कौशे उपाय करना चाहिए, दोसों इन बातों को आप ध्याश शुनिएगा, दोसों आप किन्नर को हरे रंग का वस्तर दान करें, हरे रंग की चूड़ी आप उन्हें दान कर सकते हैं, इसी दोस्तों जो भी अकाल आपके घर में आ रहा है, जो भी बधाय आपकी जुनकाल में आ रही है, जो भी बड़ी मुश्यवत हो, कितनी भी बड़ी मुश्यवत हो, दोस्तों वो मुश्यवत शमाप्त हो जाए धर में बुरती होना प्रारम हो जाएगा नए रोजगार की प्राप्ती होगी शादि繼續 नए रोजगार की कामना कर रहे थे उन्हें मनचहर रोजगार बीन चे मिन तो दोस्वों ये जो उपाए हैं बहुती शिद उपाए है, यह आपको जरूरी किजिएगा शादि शादिस साथ दोस्तों आप शिवी को बता दे कि माता लक्षमी को प्रिशन के लिए आपको मालक्षमी का शुक्त का भी पाट करना चाहिए जी दोस्तों मालक्षमी के लिए जो उश्का मंत्र है ओम भूर भुवश्वाहा दोस्तों इस मंत्र का भी आपको रोजाना पाट करन इसना चाहिक वात का ध्रके अगर रोजाना नहीं कर सकते हैं तो दूस्य करकुखा क्या अगर आकार में में कालेर जहें तो दोस्य कामिदनें की ध्यूचे रहेका अगरuben शु cordg k игр कर्सक थें नहाद होकर बिल्कुल ही पुजा पार्ट की शिमागरी को लेकर दोस्तों आप इश उपाय को किजी का बहुत ही कारगर उपाय है इसे दोस्तों घर में माता लक्षमी का वाश रहता है और धन की वर्षा होने लगती है कारवार में बहुत यदिक बड़ोत्य होती है नई की वर्ति को मिलते रहता है जिया दोस्तों शाद शाद हम आपको बता दें कि कार में अगर आपको आश्रु भलता हांत लग रही है या फिर कारवार में ब्रिद्धी नहीं हो पा रही है तो दोस्तों आपको क्या करना है उसके लिए आपको शनिवार या फिर मंगलवार के दिन शुरुदेव होने से पहली पीपल के पेड़ में जल अर्पित करना चाहिए इस ये आपके घर में ब्रिद्धी होने लगेगा जिया दोस्तों धन में काफी आपको बढ़तरी देखने को मिलेंगी और जो भी तरकी का शुरूद है वो बढ़ेगा रुजगार कारवार मे आपको नए उम्मेदें दिखाए देंगी नए अपरज़ूटी आपको मिलेंगी और आपका कार देखते ही देखते बढ़ता चले जाएगा जी हाँ दोस्तों शादे शाद हम आपको बता दे कि अगर आप अपने जुनकाल में आर्थिक तंगियां शे बहुत ज्यादा प् अपिशी भी इस तरी वर्क के लोगों को आप अपमान कर देते ही तो दोस्तों इस शित धनकी शमची आपकी जुनकाल में आती ही है चाहिए आप कितनी बीडी नोक्री कर रहे हो चर्वीश कर रहे ओ या फिर कोई भी बड़ा धन्दा आपका क्यों न शर रहे हो जैं दोस् चाहे वां इस तरी कितना भी गलत कर रहे हो इसके उपर माता लक्षमी का श्रूत माना जाता है तो दोसों आपको कभी बी किशे भी आूरत को आप शब्द नहीं बोलना है यहां दोसों इस बात कगर आप दियान रखेंगे तो दोसों आपको हमेशा माता लक्षमी जी का शिर्बात प्राप्त होगा माता लक्षमी जी हमेशा आप शे प्रशन रहेंगी और धन श्रम पत्ती में आपको हमेशा ब्रिदी देखने को मिलेगा कभी भी आप धन को लेकर पिशान नहीं रहेंगे तो दोस्तों इस बातों का ध्यान रखें तो दोस्तों यह जो उपाय है यह आपके लिए बहुत तेव महत्पुन उपाय है इन्हें आपके जएगा तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक की आप श्वची का दिन मंगल में हो धन्यवाद